जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि आने वाले समय में ALP का एग्ज़ाम होगा, टेक्नीशियन का होगा, आरपीएफ का भी होगा और फिर भविष्य में हमारी नई भर्तियाँ भी आएँगी। उसी सीरीज में हम आपको प्रैक्टिस सेट करा रहे हैं। आज 17 अगस्त 2018 शिफ्ट नंबर 2 का आपको प्रॉपर सॉल्यूशन इस वीडियो के माध्यम से मिलेगा। मैं पहले ही बता दूँ, ये वीडियो पहले से ही हमारे रिकॉर्डेड हैं और आने वाले समय में हमारी लाइव क्लासेस भी चालू होंगी जिसमें सेट कराएँगे। अभी हमने लंबे समय तक दो किताबों को पढ़ाया हुआ है। मैं आपको बता देता हूं कौन सी। मैंने यूथ 2024 कंप्लीट कर डाली है रेलवे के प्रीवियस ईयर, और पिनाकल बासठ सौ मैथ भी कंप्लीट कर डाली है, जो कि नाम मात्र के शुल्क में आपके सामने है। लेकिन इसमें भी आपको हमेशा हम आपको ऑफर देते रहते हैं कि आप पी ए टू हंड्रेड का कोड लगाना और दो सौ रुपये और प्राइस ड्रॉप हो जाएँगे। जो ये प्राइस दिए गए हैं इनमें भी दो सौ रुपये और कम हो जाएँगे। साथ ही साथ जो ये वीडियो है इसकी जो पीडीएफ है वो भी आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में। अभी ये सात आठ वीडियो हमारे पास अभी और रिकॉर्डेड हैं, उसके बाद हम लाइव क्लास चालू करेंगे आ, ALP की भी, ये पुराने सेट की भी, और साथ में आरपीएफ की भी चालू करेंगे बहुत जल्दी, यानी एक या दो तारीख से चालू कर देंगे। और ये पहले से कंप्लीट है, आप जब आगे वीडियो देखोगे तो प्रॉपर आपको बाइलिंगुअल हर एक क्वेश्चन दोनों भाषाओं में आपको अभी दिखेगा। बाकी भविष्य में ALP का हिंदी में दिखेगा और ए, सॉरी ALP का बाइलिंगुअल रहेगा और आरपीएफ का हिंदी में रहेगा। तो बस यहां से इस वीडियो को एंजॉय कीजिए। कैसा लगा सेशन कमेंट में जरूर बताइए। नए हो तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। और अगर आपको एज ए फाउंडेशन पढ़ना है, बेहतरीन मैथ जैसे फाउंडेशन पढ़ना है, तो आप यूथ 2024 लगाइए। और अगर आपने हमारा यूथ का फर्स्ट सेकेंड एडिशन लगा रखी हो तो पिनाकल बासठ सौ मैथ लगाइए। बाकी जो आपके पास किताब है अगर नहीं सॉल्व होती है तो आज ही डाउनलोड कीजिए Prakash sir math ऐप, आपको बेनिफिट होगा। चलिए वीडियो को यहां से पढ़िए। धन्यवाद। दोस्तों आज जो मैं सेट करा रहा हूं ये 17 अगस्त 2018 शिफ्ट नंबर 2 है। ध्यान देना, यदि एक डेटा के माध्य, माध्यिका और बहुलक को ए बी सी द्वारा दर्शाया जाता है और ए बी का रेशियो नाइन इस टू एट है तो बी और सी क्या होगा। यहां पर आपको एक फॉर्मूला आना चाहिए, बेहतरीन ढंग से फॉर्मूला आना चाहिए। क्या होता है? होता है बहुलक यानी मोड, बहुलक बराबर तीन गुना माध्यिका के और दो गुना माध्य के। माध्यिका को इंग्लिश में मीडियन कहते हैं और माध्य को हम लोग मीन कहते हैं। यदि एक डेटा के माध्य, माध्यिका और बहुलक इतना है, ठीक है, बी और सी का रेशियो चाहिए, तो यहाँ पर आप देखो अगर हमें बहुलक निकालना है जिसे हम सी से जान रहे हैं, सी हमारा बहुलक है, तीन माध्यिका, तो पहले माध्य लिखा है तो माध्यिका हमारा आठ होगा यानी बी, और माध्य दो गुणे माध्य को ए से डिनोट तो वो नौ, नौ दूनी अठारह, चौबीस में से अठारह गया छह, यानी सी बराबर छह। देखा जाए हमसे बी और सी का रेशियो पूछा जा रहा है, बी की वैल्यू आठ और सी की वैल्यू छह, यानी four is to three answer होगा। अब कुछ बच्चे कहेंगे कि सर रेशियो में था तो आप एक वेरिएबल लेते यहाँ पर, देखो यहाँ रेशियो में था, पूछा भी रेशियो में जा रहा है। अगर हम कोई एक्स वेरिएबल करके जैसे नाइन एक्स और एट एक्स करते तो बाद में जाकर एक्स हमारा कैंसिल होता, इसलिए प्यारे दोस्तों हमने उस चीज को नहीं लिया। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा और एक उम्मीद ज्यादा है कि आपको अगर ये क्वेश्चन समझ में आया लाइक तो बनता है। एक के बाद क्वेश्चन नंबर दो। दोस्तों हमने इस पैटर्न के क्वेश्चन को बहुत समझाया है समाज को कि जब भी कोई train man pole flag tree को क्रॉस करती है तो वह सिर्फ अपनी ही लेंथ को क्रॉस करती है, और जब कोई ट्रेन, जब कोई ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म, बिल्डिंग, ब्रिज, टनल को क्रॉस करती है तो अपनी लेंथ के साथ साथ उसकी भी लेंथ को। तो ध्यान देना, छिहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलने वाली, तो ट्रेन की स्पीड छिहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, एक घंटे में होते हैं छत्तीस सौ सेकेंड और छिहत्तर किलोमीटर तो छिहत्तर हजार मीटर चलती। कहता है 450 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 27 सेकंड में पार करती है, यानी ट्रेन की मतलब प्लेटफॉर्म की लेंथ के साथ साथ ट्रेन की भी लेंथ। अब हमारी कैलकुलेशन को समझना प्यारे दोस्त, 450 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 27 सेकंड में पार कर लेती है, तो 450 प्लस एल 27 सेकंड ऐसे लिख लेंगे। दो जीरो से दो जीरो काटा, नौ से ये चार बार, नौ से ये तीन बार, चार में किसका गुणा करें कि 760 हो जाए तो 190 का करेंगे, तीन में भी किसका करेंगे तो 190 का गुणा करेंगे, नौ त्रिका सत्तावन यानी 570 आ जाएगा। अगर हम एल की बात करें तो 120 आ जाएगा।
यानी 120 metre is the right answer of this one. Question number two का जो सही आंसर होगा मेरे दोस्त वह 120 मीटर आएगा, यही इसका सही आंसर। लेकिन आपको मेरे शब्द समझ में आने चाहिए कि जब कोई ट्रेन किसी मैन पोल फ्लैग ट्री को क्रॉस करती है तो अपनी लेंथ को क्रॉस करती है गौतम जी, और जब कोई ट्रेन ब्रिज बिल्डिंग टनल को क्रॉस करती है तो अपनी लेंथ के साथ साथ उसकी भी लेंथ। उम्मीद है गौतम जी, ब्रज मोहन जी, लव जी क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर दो के बाद क्वेश्चन नंबर तीन, ये एक बेहतरीन क्वेश्चन है। कहता है square root of point nine is equal to, यहां पर दशमलव नौ का स्क्वायर रूट पूछा गया है। मेरे प्यारे दोस्तों आप बिल्कुल बेसिक मेथड से पॉइंट नाइन का निकालो तो पॉइंट नाइन जीरो दो डिजिट में कन्वर्ट कर लो। जब पढ़ोगे जैसे नौ तो नौ नैया इक्यासी, नौ नैया इक्यासी, तो यहां नौ आएगा, ठीक है। आप ये समझ लो कि आप, आप ऐसे नहीं, ऐसे दशमलव में आप कंफ्यूजन में आ जाओगे। आप ऐसे समझो इसका स्क्वायर रूट निकालना है, इसका मतलब नौ बटा दस हो जाएगा कि नहीं, पहले बोलो हाँ। एक जीरो ऐसे लगा लो, एक जीरो ऐसे, यानी एक बटा दस अंडर रूट नब्बे का स्क्वायर रूट निकाल लो। अब आपको कहीं कोई गलती समझ में नहीं आएगी। हो सकता था कि पहले मुझसे कुछ गड़बड़ हो जाता, पर अब नहीं हो सकता। नब्बे का स्क्वायर रूट निकालने आए, पहले नौ से पढ़ोगे, नौ नौया इक्यासी यानी नौ लिखोगे, फिर यहां से नौ आएगा, दशमलव लग गया तो यहां दो जीरो बढ़ जाएंगे, बोलो हाँ। फिर नौ नौ इक्यासी अट्ठारह ऐसे लिखोगे, कितनी बार में, चार बार में, चार चौको सोलह, बहत्तर एक तिहत्तर, यहां से हमारे सामने चार चौको सोलह, एक सौ चौसठ आ गया, तो नाइन, नाइन पॉइंट फोर। अब यहां देखोगे चार तो ये वन एटी एट हो गया। आठ बार में ही आठ का गुणा कर लो तो यहाँ दो जीरो लाना पड़ेगा क्योंकि दशमलव चल रहा है। अठहत्तर चौसठ छह हासिल, चौसठ छह सत्तर सात हासिल, चौसठ सात इकहत्तर सात हासिल, आठ सात पंद्रह। बाकी समझदार हो तो ये नाइन पॉइंट फोर एट आ गया, यानी लगभग में ऊपर की वैल्यू 9.48 रूट नब्बे आया और नीचे देखोगे तो 10, भाग दोगे मेरे दोस्त पॉइंट नाइन।
फोर एट, यानी right answer of this question C हो जाएगा। अब इतना लंबा क्यों गया? क्योंकि हमें सिखाना था, और अगर हमें खेलना होता तो हम इसमें स्पीड से खेल जाते। एक बच्चा कहता है सर दशमलव नौ चार, गौतम मेरे भाई दशमलव नौ चार ये भी है और नौ चार ये भी है, यहाँ गौतम मेरे भाई आपके साथ खेला हो जाएगा। दैट्स वाई हमने सॉल्व किया, अदरवाइज तो हम ऐसे कर देते ना मेरे भाई। आप खुद ही बताओ, नब्बे लिखा है तो हम मान लेते ये नौ हजार है, दो जीरो और बढ़ा लेते। अब नौ हजार किसके स्क्वायर के आसपास आता? तो देखा जाए चौरानवे का स्क्वायर अगर निकालो पिचानवे, तो पिचानवे का स्क्वायर होता है नब्बे पच्चीस, तो नब्बे पच्चीस से नौ हजार सिर्फ पच्चीस कम है, यानी पॉइंट नाइन नाइन फाइव से थोड़ा सा कम की ओर जाते, पर जहां दो ऑप्शन हैं वहां हमारे साथ खेला हो जाता, इसलिए हमें बेसिक से जाना पड़ेगा। इस क्वेश्चन को हम थ्री स्टार सिर्फ इस बात के लिए दे रहे हैं कि इस क्वेश्चन को तभी सॉल्व कर पाओगे जब आपके अंदर पेशेंस होगा। पेशेंस नहीं, हर एक व्यक्ति का ये क्वेश्चन गलत होना है, ये बात याद रखना। क्वेश्चन नंबर चार, सीखेगा इंडिया हमारे साथ। देखो इसने एक पहली ही बात कह दी है, the equation this one has no solution. No solution यानी कोई भी इसका सॉल्यूशन नहीं होगा, बोथ लाइंस आर पैरेलल होंगी। इसका मतलब हम जानते हैं कि A one upon A two, B one upon B two does not equal to C one upon C two. जब भी कोई कह दे नो सॉल्यूशन है तो समझ जाना कि ये नो सॉल्यूशन क्यों है, क्योंकि दोनों लाइन हमारी है, सॉरी हाँ दोनों लाइन हमारी पैरेलल है, नहीं पैरेलल नहीं, नो सॉल्यूशन, ठीक है समझ गए होगे। अरे मेरे भाई अगर क्लियर है ना। अच्छा इसको हम लोग सीखेंगे और जानेंगे। दोस्तों यहां पर देखो तो हम क्या लिखेंगे, चार बटा छह ऐसे लिखेंगे, तीन बटा माइनस के ऐसे लिखेंगे और पांच बटा माइनस का सात ऐसे, बट डज नॉट, यानी अब हमारा जो खेला है सिर्फ दया इसमें है। अठारह बटा चार माइनस का साढ़े चार माइनस लग जाएगा, समझ गए होंगे। अरे मेरे भाई छत्तीस का अठारह बटा चार साढ़े चार माइनस सिंबल, यानी right answer of this question A minus का फोर पॉइंट फाइव। सभी बोलो समझ में आया कि नहीं आया? जया कृष्ण जी, अभिषेक जी, ऋ-, ऋषिकेश जी, ठीक है, अंकित द्विवेदी मेरा भाई, क्लियर है?
क्वेश्चन नंबर चार के बाद पाँच, देखिए यहाँ पर मेरे दोस्त क्वेश्चन नंबर पाँच, the number of diagonals in a pentadecagon. Pentadecagon का मतलब इसमें पंद्रह भुजाएँ होंगी, और जब भी नंबर ऑफ डायगोनल पूछा जाए, विकर्णों की संख्या, तो आपको एक फॉर्मूला याद होना चाहिए मेरे दोस्त। विकर्णों की संख्या का फॉर्मूला होता है N N minus three by two. Number of diagonals, number of diagonals N N minus three by two होता है। बोलो हाँ। अब देखा जाए पंद्रह ऐसे, पंद्रह में से तीन गया बटा दो, तो पंद्रह बारह बटा दो यानी छह, पंद्रह छक्का नब्बे, यानी right answer of this question नब्बे आएगा। क्वेश्चन नंबर पांच का जो सही आंसर है मेरे दोस्त वह नब्बे आएगा। बच्चा पूछता है कानपुर में कहाँ पढ़ाते हो, ये सब मत पूछो। अब भविष्य में क्या है कि बहुत सारी चीजें हमारी सीक्रेट होती, ऑफलाइन क्लास नहीं लेते, अब कहाँ पढ़ाते हैं, क्यों पढ़ाते हैं, सब मोह माया है। जो भी पढ़ाएँगे सिर्फ ऑनलाइन, ठीक है मेरे भाई। हाँ, हम तुम्हारे बगल से गुजर भी जाएँगे तुम्हें मालूम नहीं चलेगा कि Prakash Sir गुजर गए, तो आज हम ये बता दें, इसलिए धैर्यपूर्वक पढ़ो। हाँ, ठीक है, सब मोह माया हो गया है। एक रुपया कॉमा पचास पैसे पच्चीस पैसे के कुछ सिक्कों का मूल्य तिरानवे रुपए पचहत्तर पैसे, उनकी संख्याओं का अनुपात इतना है, प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या ज्ञात कीजिए। मेरे दोस्त ध्यान देना, देखो यहाँ पर एक रुपया का कॉइन है, पचास पैसे का कॉइन है और पच्चीस पैसे का कॉइन है। बोलो हाँ, जिनका रेशियो हमारे सामने three is to four is to five. अब ये पैसा है, पैसे को रुपया अगर पचास पैसे का मतलब एक बटा दो, रुपया में इसका एक बटा चार, इसी में गुणा कर लो तो तीन एक कम तीन तो ऐसे रहेगा, यूनिट पे ला रहा हूं, चार का आधा ये एक तरीके से दो ही रुपया होगा, पांच में एक बटा चार वन पॉइंट टू फाइव होगा। इसको जोड़ो मेरे भाई, ये यूनिट पे होगा 93.75। यहां पर देखा जाए तो 6.25 यूनिट मेरे दोस्त ऐसे लिखेंगे जो कि 93.75 के बराबर। अब इसमें इंटू करेंगे, देखा जाए यहां छह पंद्रह छक्का नब्बे, चेक जरूर कर लो सर इतनी स्पीड से क्यों किया, क्योंकि तिरानवे है मेरे भाई, पंद्रह के पाड़े में देखो अगर मैं यहां सोलह करता तो छियानवे हो जाता, वो ज्यादा हो जाता, इसलिए पंद्रह पच्चीस पचहत्तर पांच सात हासिल, तीस सात सैंतीस तीन हासिल, सही है। अब हमसे कहता प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या क्या होगी, दया।
ये पैंतालीस होगा, इसका पड़ोस वाला पंद्रह चौको साठ और ये पचहत्तर, पैंतालीस साठ पचहत्तर is the right answer. Question number छह का बी आंसर होगा, क्वेश्चन नंबर छह का बी आंसर होगा मेरे दोस्त पैंतालीस साठ पचहत्तर, पैंतालीस साठ पचहत्तर। चलिए मेरे दोस्तों धैर्यपूर्वक पढ़िए और आंसर बताइए, और लाइक और शेयर बनता है ताकि जैसी श्रद्धा पढ़ाएँगे तब भी। हाँ और क्या दोस्तों, बात हम करते हैं इस क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है the LCM of this one. देखो एलसीएम लेना बड़ा आसान टेक्निक है, बस आपके अंदर पेशेंस होना चाहिए। पहले देखो छप्पन चौरासी एक सौ बारह, छप्पन चौरासी एक सौ बारह, एक सौ बारह, ठीक है दया, ठीक है, ये तो होना ही नहीं है। एक सौ बारह से एक सौ अड़सठ जाता नहीं, एक सौ बारह से चार सौ बीस जाता नहीं, एक सौ बारह से दो सौ दस जाता नहीं। कैसा लग रहा है? यही आंसर। हाँ मेरे देवताओं, एक सौ बारह दूनी दो सौ चौबीस, दो सौ दस है, मुद्दा खत्म। एक सौ बारह चौका चार सौ अड़तालीस, चार सौ बीस, एक सौ बारह एक कम, एक सौ बारह दूनी होना नहीं। फालतू में हम एलसीएम में समय लें। देखो एक टेक्निक तो ये हो गई। दूसरा, सभी मुझे अट्ठाईस के मल्टीपल दिख रहे हैं, अट्ठाईस दूना अट्ठाईस तीना अट्ठाईस चौका, आपको भी दिख रहा होगा, ऐसा नहीं है। तो मोटा मोटा देखो सभी से अट्ठाईस तो कॉमन है। अब दो तीन चार का एलसीएम बारह होता है, अट्ठाईस गुणे बारह तीन सौ छियालीस होगा। क्वेश्चन नंबर सात का जो आंसर आएगा मेरे दोस्त तीन सौ छत्तीस आएगा। उम्मीद है ये चीज सभी को समझ में आई होगी। अभिषेक जी बोलो हाँ। अब हमसे ये कहता है क्वेश्चन नंबर आठ में कहता है इफ द नंबर इतना is divisible by eleven, what is the face value of x. यहां पर फेस वैल्यू ऑफ एक्स बोला, यानी एक्स की क्या वैल्यू है वही इसमें फेस वैल्यू है, सीधी सी बात है, ठीक है, समझ गए ना। हाँ तो अब मेरे दोस्त इसको करना क्या है, ग्यारह से डिविजिबिलिटी का रूल हर एक बच्चा जानता है, नहीं जानता तो आज जानेगा मेरे भाई। ऐसे sum of odd places minus sum of even places, यानी x प्लस चार ऐसे तीन दूना छह ऐसे। अब ग्यारह से डिवाइड कर दो, समाज इसे x minus two by eleven बोलेगा भाई, x plus four minus six तो x minus two by eleven. अब ग्यारह अब ये x क्या हो सकता है, दो हो सकता है, क्योंकि दो में से दो गया जीरो, जीरो बटा ग्यारह, समझदार हो, यानी इस क्वेश्चन का आंसर आठवें का बी आएगा, आठवें का B, B is the right answer of this one. तो ग्यारह का डिविजिबिलिटी बच्चा बच्चा जानता है आज की डेट में। एसएससी के प्रीवियस ईयर करवा ही रहा हूं, वो अलग प्लेलिस्ट है मेरे देवता, ये अलग है। सब पढ़ो, सब अब आजकल सब सेम हो गया है, पेपर लेने वाली कंपनी ही सेम है, कुछ भी पढ़ो सब बराबर है, सभी के फॉर्म भरो। सॉल्व द फॉलोइंग, बोडमास का नियम आप अच्छे से जानते हो, पहले इंटरनल सॉल्व होगा। मैं इसके स्टेप लिख रहा हूं, पहले समझना स्टेप में क्या, उन्नीस ऐसे माइनस नौ डिवीजन तीन ऐसे नौ ऐसे, जिससे आपकी कभी गलती ना हो। अब मोटा मोटा इक्यासी बटा तीन सत्ताईस, उन्नीस में सत्ताईस गया माइनस का आठ, इसका खेला ये हुआ ऐसे, और मेरे दोस्त माइनस का three is the right answer, यानी क्वेश्चन नंबर नाइन का जो आंसर आएगा वह माइनस का थ्री आएगा, माइनस थ्री इसका सही आंसर होगा। नौ के बाद दस नंबर, देखो ये क्वेश्चन को बढ़िया समझना, ये एसआई का क्वेश्चन है, साधारण ब्याज का लिखा भी है। देखो जब भी आपको कहीं किसी क्वेश्चन में डाउट हो कि एसआई का है सीआई का, देखो साफ सुथरी बात बता रहे, सीआई का जो भी क्वेश्चन आएगा अगर इंग्लिश में देखोगे तो कंपाउंडेड शब्द यूज हो जाएगा, और जब वो कंपाउंडेड शब्द यूज ना हो तो बाय डिफॉल्ट वो एसआई का होता है। मोटा मोटा हिसाब आज से समझ लो। एक धनराशि पांच परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज पर तीन सही एक बटा चार के अंत में इतना हो जाती है। देख रहे हो दया, यानी ये एज ए अमाउंट है सत्ताईस सौ नब्बे हो जाती है, पांच परसेंट इंटरेस्ट के हिसाब से तीन सही एक बटा चार वर्ष में इतना हो जाती है। यानी ये इंटरेस्ट होने के बाद देखो प्रिंसिपल हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है मेरे दोस्त, क्या है वो हमें नहीं मालूम। अब प्रिंसिपल तो हंड्रेड परसेंट है, पांच परसेंट के हिसाब से तीन सही एक बटा चार, तो पांच बारह एक तेरह बटा चार, ये पैंसठ हो गया, चार सौ पैंसठ बटा चार एज ए परसेंटेज हो गया। तो ये जो अमाउंट है मेरे दोस्त वो चार सौ पैंसठ बटा चार एज ए परसेंटेज हो गया, जो कि सत्ताईस सौ नब्बे के मोटा मोटा देखा भी जा रहा है। इससे ये छह बार में चला गया, छह चौक चौबीस, सात चौक अट्ठाईस ज्यादा हो जाता है, यानी एक परसेंट की वैल्यू चौबीस हो गई।
छह चौको चौबीस, और हमका का चाहिए हंड्रेड परसेंट, दो जीरो इत्थे दो जीरो उत्थे, चौबीस सौ इज द राइट आंसर। सभी बच्चों को मालूम है कि यूथ रेलवे की प्रीवियस ईयर टाइप वाइज हमने करा रखा है, आप उसको पढ़ के और अच्छे हो सकते हैं। रीजनिंग की क्लास करवाइए, मैथ का टीचर रीजनिंग क्या पढ़ाऊं, ठीक है। जिसको सीआई में प्रॉब्लम है, बहुत सारे हमारे लेक्चर पड़े हुए हैं, हर लेक्चर का पहला पार्ट देख लेना, सारे डाउट क्लियर। दसवें के बाद ग्यारह नंबर, हाँ कहता है the interest on rupees बारह सौ पचास for six year at the rate of interest four percent simple interest per annum. देखो बारह सौ पचास का रेट इंटू टाइम कर लूं, छह चौक को चौबीस परसेंट निकालना है, बस इसका चौबीस परसेंट आंसर। अब जो पुलिस भर्ती वाले हैं वो टेक्निक को समझना, अगर पुलिस की तैयारी करो चौबीस का आधा बारह कर लो और इसका डबल कर लो, पच्चीस सौ हो गया। परसेंटेज दो जीरो की बलि मांगता है, पच्चीस गुणे बारह तीन सौ हो गया, यानी इस क्वेश्चन का आंसर थ्री हंड्रेड हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो राइट आंसर है मेरे दोस्त विवेक जी, तीन सौ हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा। ग्यारह के बाद बारह नंबर क्वेश्चन, एक बेहतरीन क्वेश्चन है, इसको तीन स्टार सिर्फ इस बात के दे रहे हैं कि अगर आप किताब खोल के इसका सॉल्यूशन देखेंगे आपको टेंशन हो जाएगी, बस उसी बात का तीन, तीन स्टार दिया है। किसी समचतुर्भुज के एक भुजा की लंबाई बताए जिसका क्षेत्रफल चौबीस है। देखो समचतुर्भुज जिसे इंग्लिश में रोम्बस बोलते हैं, इसमें चारों की चारों भुजाएं बराबर होती हैं, जो इसके विकर्ण हैं एक दूसरे को नब्बे डिग्री पर काटते हैं और विकर्ण एक दूसरे को बराबर भागों में डिवाइड करते हैं, लेकिन जो इसके विकर्ण है वो डज नॉट इक्वल टू, यानी दोनों बराबर नहीं होते। तो किसी समचतुर्भुज की एक भुजा की लंबाई क्या है जिसका क्षेत्रफल चौबीस है, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल एक बटा दो दोनों विकर्णों का into D one into D two चौबीस के, देखा जाए D one into D two चौबीस दूना अड़तालीस हो गया, और इसके विकर्णों के लंबाई का योग क्या होगा, दोनों विकर्णों के लंबाई का योग मेरे दोस्त चौदह बोला जा रहा है। अब आप दिमाग लगा लो, आठ गुणे छह अड़छंग अड़तालीस होता है और आठ छह चौदह भी होता है, बोलो हाँ, यानी एक विकर्ण आठ है तो ये चार चार हो जाएगी, एक छह है तो ये तीन तीन हो जाएगी, चार तीन तो ये पांच हो जाएगा, according to the triplets Pythagoras theorem. समझ गए ना दया, अगर एक विकर्ण को आठ घोषित किया तो दूसरा विकर्ण आपका छह हो जाएगा, समझ गए।
पांच इज द राइट आंसर। फिर से देखो, आठ है बराबर भागों में डिवाइड करता है, यानी चार चार हो गया, छह है तो तीन तीन, तीन चार के बाद मेरे दोस्त पांच आता है, पांच आता है, पांच। ठीक है, थ्योरी की क्लासेस सब यूट्यूब में पड़ी हैं, पढ़ के देखो। हाँ, तो हर चीज का बैच है बनाओ तो फिर कैसे काम चलेगा, ये भी तो फ्री पढ़ा रहे, पढ़ो। किस वर्ष पिछले वर्ष की तुलना में जनसंख्या प्रतिशत वृद्धि सबसे अधिक है? देखो एक चीज समझो, अगर भगवान ने कॉमन सेंस दिया है तो यहां देखो, यहां एक डंडा, एक ये बढ़ा, एक ये बढ़ा, बाकी में देखो अभी एक ही एक बढ़ रहा है, वो वैल्यू क्या हो डजेंट मैटर, बढ़ तो एक ही रहा है, पर यहां एकदम बढ़ा, समझ गए ना। यानी यहां पर आपको थोड़ा सा, अब मान लो ये भी ऐसे बड़ा होता तो भी हम दिमाग लगाते, फिलहाल ऐसा नहीं है, ये दस है और ये तीस है, दस से कोई चीज तीस हो रही है, चालीस हो रही है, पचास हो रही है, साठ हो रही है, सत्तर, तो देखा जाए मान लो इस रो में देखा जाए सबसे ज्यादा वृद्धि ये होगी और फिर सबसे कम ये हो जाएगी, ठीक है। पर दस से जब तीस की ओर आ रहे हैं तो आप समझ लो जस्ट तीन गुना हो जा रहा है। उन्नीस सौ इक्यानवे में सबसे ज्यादा वृद्धि हुई है। ये डंडियां इसके लिए ये सो हुई है, इसके लिए डंडी आगे पीछे हो गई, ठीक है। हाँ, जो कह दो वायद इसको हो रही, समझ गए। उन्नीस सौ इक्यानवे वह वर्ष है जिसमें सबसे ज्यादा वृद्धि हुई है। यहां आपको दिमाग लगाना चाहिए। लो बोलो, टेल टेल, कौन सा दया क्वेश्चन था? क्वेश्चन नंबर बारह के बाद तेरह था। बुक की नंबरिंग से चल रहे हैं। हाँ, मैथ के तो क्वेश्चन करा गया। चौदह नंबर कहता है किसी मिश्र धन में पंद्रह परसेंट चांदी है, मिश्र धातु के किसी भार में यदि इक्यावन ग्राम चांदी है तो दूसरी धातु क्या है? मोटा मोटा देखो पंद्रह परसेंट दया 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 पंद्रह परसेंट अगर सिल्वर है जो कि इक्यावन ग्राम के बराबर है तो पिचासी परसेंट अदर धातु होगी। दोनों का सम देखो सौ है कि नहीं, तो आप खुल के बोलो हाँ सर ये तो सौ है। तो पांच से ये तीन बार, पांच से ये सत्रह बार, सत्रह में किसका गुणा करें इक्यावन आएगा, तीन में सॉरी सत्रह का, तो सत्रह में सत्रह का गुणा करेंगे टू एटी नाइन आएगा। तीन में सत्रह का गुणा करोगे इक्यावन आएगा, तो सत्रह में सत्रह का गुणा हो जाएगा टू एटी नाइन। तो मेरे दोस्त चौदह का जो आंसर होगा टू एटी नाइन ग्राम आएगा। ऑफलाइन पढ़ा दीजिए, पॉसिबल नहीं है, देखो नहीं पॉसिबल है, बस मुद्दा खत्म, ठीक है। अब उसके पीछे क्या राज है, क्या मैटर है, सब मोह माया है, और क्या, ज्यादा इंफॉर्मेशन जानने से क्या फायदा, जब पॉसिबल नहीं, मुद्दा ही खत्म।
चौदह के बाद पंद्रह नंबर। एक व्यक्ति 40 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से गाड़ी चलाकर ऑफिस एक मिनट पहले पहुंच जाता है, जबकि 36 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से गाड़ी चलाने पर वह ऑफिस तीन मिनट देरी से पहुंचता है। घर से ऑफिस जाने में वह कितनी दूरी तय करता है? बोलो हाँ। क्लियर है मेरे दोस्तों? हर चीज को समझना है। पहले समझो, जब मैं 40 की स्पीड से जा रहा था तो एक मिनट पहले पहुंच जाता था, जब मैं 36 की स्पीड जा रहा हूं तीन मिनट देरी से जा रहा हूं। समझ गए ना? तो मेरे दोस्त यहां पर डिफरेंस बिटवीन टाइम के बारे में चर्चा होती है। डिस्टेंस क्या होती है? पहली स्पीड, दूसरी स्पीड, दोनों की स्पीड का अंतर और डिफरेंस बिटवीन टाइम, समय का अंतर। पहली स्पीड इंटू दूसरी speed upon U one minus U two, दोनों स्पीड का अंतर, डिफरेंस बिटवीन टाइम। अब देखा जाए डिस्टेंस, पहले मेरी स्पीड 40 की थी, बाद में 36 की हुई, दोनों स्पीड का अंतर 4 है। समय यहां पर एक मिनट पहले और तीन मिनट देरी, एक और तीन होता है चार, मिनट है तो 60 से भाग दोगे घंटा में कन्वर्ट। अब मेरे दोस्त सिर्फ इसे कैलकुलेट करो, 4 से 4 गया, 20 से ये दो बार, 20 से ये तीन बार, 3 से ये 12 बार, डिस्टेंस जो आ जाएगी वो 24 किलोमीटर आ जाएगी। The right answer of this question, 15 का जो सही आंसर आएगा वह 24 आएगा। क्वेश्चन नंबर 15 का जो राइट आंसर होगा मेरे दोस्त वह 24 होगा, 24। This is the right answer of this one. बोलो बोलो, टेल टेल, समझ में आया ना? देखो ये बहुत करा चुके हैं क्वेश्चन को। 15 के बाद मेरे दोस्त 16 नंबर क्वेश्चन, 16 नंबर क्वेश्चन पे हमें फोकस करना पड़ेगा। एक बेहतरीन क्वेश्चन है, इसे 3 स्टार सिर्फ इस बात के लिए कि आप इसको ध्यान दें। दो प्रवेश पाइप में एक की दक्षता दूसरे की दक्षता से दुगनी है, यानी दो पाइप हैं, मान लो ए और बी, ए की क्षमता बी से दुगनी है, यानी बी अगर एक लड्डू खाता है तो ए दो। अगर समय की बात करें, अगर समय की बात करें समय, तो ये टू एक्स टाइम लेगा और ये एक्स टाइम लेगा। भाई efficiency inversely proportional to time के। अब ए की क्षमता बी से दुगनी है तो ए बी एक लड्डू तो ए दो। अब कहता है दोनों एक निकास नली के साथ काम करते हुए जो अकेले 8 घंटे में टैंक को खाली कर सकते। एक पाइप सी आ गया जो कि टैंक को 8 घंटे में खाली कर सकता है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। फिर कहता है 8 घंटे में।
खाली टैंक को भर सकते हैं। अब यहाँ पर थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मिस अब हो गई, वो शॉर्टकट में बोल रहा है कि can fill the empty cistern in eight hours, मतलब तीनों पाइप को अगर एक साथ चालू कर दे तो जो खाली टैंक है क्या आठ घंटे में भर जाएगा, मतलब आठ घंटे में भर जाना चाहिए। तो कम दक्ष इनलेट पाइप द्वारा खाली टैंक को स्वयं भरने के लिए, देखो थोड़ी सी या तो एक दो लाइन टाइपिंग मिसप्रिंट हुआ होगा एग्जाम में ओरिजिनल पेपर में, या तो वो कुछ भावनाओं में बह गया होगा, कॉमा लगा के उसने सिर्फ ये बोल दिया can fill the empty cistern in eight hour, क्या आप आठ घंटे में टंकी को भर सकते हैं। फिर आगे बोल रहा है how many hours will the less efficient inlet pipe take to fill the cistern. कुछ नहीं करना, देखो अगर ए वाला भरेगा एक घंटे में तो एक बटा एक्स भर पाएगा, मतलब नहीं एक बटा एक्स पार्ट ए भरेगा एक घंटे में, ये टू बाई एक्स भरेगा, ये खाली एक बटा आठ और ओवरऑल आठ घंटा एक बटा आठ, बस इसी को सॉल्व कर लो। यानी जनरल प्रोसेस से ये जल्दी सॉल्व हो जाएगा मेरे दोस्त। थ्री अपॉन एक्स ऐसे, ये उधर गया तो टू बाई एट ऐसे, एक्स बराबर आ गया, एक्स बराबर आ गया कितना बारह, कुछ तो दया गड़बड़ कर, अच्छा नीचे ये टू एक्स एलसीएम में, वही सोचो टू एक्स बराबर बारह के तो एक्स बराबर छह के आया। जब एक्स बराबर छह के तो हमसे कहता है, हमसे कहता है कम दक्ष इनलेट पाइप द्वारा खाली टैंक को स्वयं भरने में कितना समय लगेगा, तो ये टू एक्स वाला कम दक्ष है तो बारह घंटा लगेगा। Twelve hour is the right answer. एक बार फिर से समझाते हैं, समझो। दो भरने वाले पाइप हैं, एक की क्षमता दूसरे से दुगनी है, यानी बी अगर एक लड्डू बनाता है तो ए दो बनाएगा। अगर हम समय के हिसाब से चलें तो हमने माना ए किसी काम को एक्स समय में कर लेता है तो बी टू एक्स, क्योंकि रेशियो वही बन जाएगा, ठीक है। हम जानते हैं efficiency inversely proportional to time होता है। फिर कहता है सी अकेला खाली करने वाला आठ घंटा काम करता है। अब कहता है कि तीनों मिलकर टैंक को एक तरीके से आठ घंटे में भर देना चाहिए। तो अगर ए को चालू किया तो एक बटा एक्स काम करेगा, बी एक बटा टू एक्स काम करेगा, सी खाली कर रहा है एक बटा आठ। ओवरऑल आठ घंटे का टाइम दिया तो एक बटा आठ, इसी को कैलकुलेट किया तो एक्स बराबर छह। हमसे करा कम दक्ष वाला, यानी जिसमें समय ज्यादा लगेगा वही कम दक्ष है। ये समय एक, एफिशिएंसी एक, समय टू एक्स, तो छह दूनी बारह। तो इस क्वेश्चन को अच्छे से समझना, ये एक अच्छा क्वेश्चन।
कामता पांडे जी, सर बासठ सौ मैथ के लिए एक वीडियो बनाओ। मेरे भाई किताब ऑर्डर कर रखी है, आ जाए तब वीडियो बनाए। अब बताओ क्या किताब के बिना रिव्यू देना सही है? आप एक बार अपने दिल से बताओ, क्या किताब मार्केट में किताब आ गई है? मैं कानपुर सिटी में वहाँ ऑफलाइन किताब नहीं मिल रही है, ऑनलाइन मैंने मंगाई है। किससे मंगाई है ये नाम नहीं लेंगे वरना कहोगे सर इसका प्रचार कर रहे हो। ऑनलाइन हमने मंगाई हुई है, ठीक है। अब वो किताब जब हमारे पास देवता आ जाएगी, तीन चार दिन लगते हैं मेरे भाई, आ जाएगी तब रिव्यू देंगे। अब किताबें नहीं है, बस झोंके जाओ रिव्यू। फर्जी न्यूज चैनल नहीं है मेरे दोस्त, ये इंफॉर्मेशन नहीं मालूम है, बस पकड़ लिया पकड़ लिया, ठीक है, और पकड़े लिया। किताब आए तब रिव्यू दे, तब बताएँ कि कैसे होगा, कैसे चलेगा मेरा देश। सोलह के बाद सत्रह नंबर, निम्नलिखित में से कौन संख्या नौ से विभाज्य है? नाइन से डिविजिबिलिटी आप जानते हो, सभी अंकों का योग नौ से डिविजिबल होना चाहिए। देखो ये, ये नौ नौ जाएगा पर छह नहीं जाएगा, फिलहाल पहला ऑप्शन मुझे मालूम है, ये जाएगा, इसको जोड़ोगे तो नहीं जाएगा, ये छह आएगा नहीं जाएगा, यानी ये आंसर है। अब इसके अंकों का योग कर लो और सारे अंक का योग नौ से डिविजिबल है, तो बोलो टेल टेल। सत्रह के बाद अठारह, सॉल्व द फॉलोइंग, इसको सॉल्व करना है। मैं दोस्त इसको सॉल्व करने के लिए आप बिल्कुल बेसिक 123 ऐसे, 23.3 ऐसे, 1.23 ऐसे, 1.23 ऐसे, 0.0123 ऐसे, तीन ऐसे आएगा, पांच ऐसे आएगा, जोड़ो छह ऐसे आएगा, छह ऐसे आएगा, छह ऐसे आएगा, दया तीन ऐसे वन, एक सौ छत्तीस point six six five three is the right answer. इसको ऐसे ही करो तो बेटर है मेरे दोस्त, सावधानी हटी तुरंत गलत। हाँ अगर आप थोड़ा सा एक्सपर्ट हो गए, देखो प्रैक्टिस से सबको ही अब, अब एक्सपर्ट हो रहा है, तो आप देखो यून चौथे प्लेस में तीन आना बिल्कुल फिक्स है, चौथे प्लेस में सिर्फ तीन यहाँ है, ये तीसरे प्लेस में है, तो बस सीधे सी आंसर, इतना जोड़ने की भी जरूरत नहीं होगी, पर आपके अभ्यास पे डिपेंड है मेरे। हाँ ये शायद उन्नीस नंबर होगा। कहता है दो वृत्तों की त्रिज्या इतनी इतनी, उनके केंद्रों के बीच की दूरी दस है, अनुप्रस्थ समान स्पर्श रेखा। सभी जानते हैं मेरे भाई, अनुप्रस्थ।
डायग्राम को देखकर आप समझ जाएंगे, ये स्पर्श रेखा की बात कर रहा है। तो ये त्रिज्या आर वन है, ये त्रिज्या are to है, थोड़ा सा इसको इधर ले आए, बस अब खुश। और इनके के दया दया ये डी है। तो कहीं ना कहीं हमसे पीएम जो कि स्पर्श रेखा है, पीएम की बात कर रहा है, under root D square minus R one plus R two का होल स्क्वायर। देखो इसमें दो चीज होती है, एक सीधी स्पर्श रेखा होती है, एक अनुप्रस्थ समान स्पर्श रेखा होती है। सीधी स्पर्श रेखा में यहाँ R one minus R two होता है, अनुप्रस्थ वाले में प्लस होता है। ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट और उसे डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट बोलते हैं। मेरे देवताओं, टी स्क्वायर दस का स्क्वायर जानते हो सौ हो गया, आर वन are to जो कि आठ का स्क्वायर जो कि चौसठ, बाहर आएगा छत्तीस का छह, six is the right answer. यानी क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जो आंसर आएगा ना, छह आएगा, छह आएगा। चल उन्नीस के बाद बीस नंबर क्वेश्चन। यह चार्ट एक परिवार के प्रति माह के घरेलू व्यय का प्रतिनिधित्व करता है। अगर परिवार की आमदनी इतनी है तो परिवार द्वारा मनोरंजन भोजन पर एक महीने का खर्च क्या है? मनोरंजन और भोजन का, मनोरंजन मतलब इंटरटेनमेंट और भोजन मतलब फूड। इसका तो ये देखा जाए 25 और 9 34% हो गया। अब 34% किसका, 33,650 का 34% निकालना है। 33,650 का 34% निकालना है मेरे दोस्त, बोलो हाँ। अब देखा ये जाए 34% का आधा होगा 17%। भाई मुझे 34 का टेबल तो आता नहीं, और यहां दो का गुणा कर लूंगा जीरो बारह एक तेरह छाछठ सड़सठ। अब परसेंटेज दो जीरो की बलि ले लेगा, सत्रह तिहाई इक्यावन यूनिट प्लेस पे एक होगा तो ग्यारह हजार चार सौ इकतालीस। समझ गए ना, यही सिखाना है। आज ये दूसरी बार टेक्निक यूज की गई, चौंतीस का आधा सत्रह परसेंट, इसको डबल किया, ऐसा वाई, तो ये परसेंटेज दो जीरो गैप करने के लिए किया गया। बोलो बोलो, क्लियर ना। अब क्वेश्चन नंबर बीस के बाद मेरे दोस्त इक्कीस नंबर चलेंगे, जो कि अंतिम है इस सेट का। कहता है दो पाइप किसी खाली टैंक को पच्चीस और चालीस घंटे में भर सकते हैं, यानी ए किसी टैंक को पच्चीस घंटे में भर सकता है, बी चालीस घंटे में, सी उसको सोलह घंटे में खाली कर देता है। पहला उद्देश्य एलसीएम जो कि चार सौ होगा, ये आप एलसीएम लेना, थोड़ा समय लग सकता है। पच्चीस गुणे सोलह।
400 होगा। 40 से ये 10 बार, 25 से माइनस का 25। अब तीनों मिलकर बोल रहे हैं तो यहां 16 10 26 लड्डू बने, 25 टूटे यानी एक, यानी सारा खेल 400 घंटे का है। 400 घंटे को आपको डेज में कन्वर्ट करना है तो 24 से भाग दो, चौबीस इक्कम चौबीस, एक आया, यहां 16 जीरो एक सौ चवालीस छह बार में, यानी 16 फिर बचा, तो 16 दिन 16 घंटे आंसर आएगा। यानी क्वेश्चन नंबर 21 का जो सही आंसर आएगा 16 दिन 16 घंटे हो जाएगा। This is the right answer of this one. उम्मीद है मेरे दोस्त ये चीज आप सभी को क्लियर होगी। ये सेट यानी 101 नंबर यहां से कंप्लीट होता है, जो कि 17 अगस्त शिफ्ट नंबर 2 है ALP का।